दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से। चलिए जानते हैं बिहार की ताजा खबरों को, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको बिहार की ताज़ा खबरें रोजाना मिलती रहे। सबसे पहली और बड़ी खबर, दिल्ली में नीतीश कुमार की केजरीवाल से मुलाकात, खड़गे से भी मिल सकते हैं। नीतीश कुमार विपक्षी एकता की मुहिम को लेकर एक बार फिर दिल्ली में है। दिल्ली में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिल्ली के सीएम केजरीवाल से मुलाकात करने पहुंचे हैं। केजरीवाल के सिविल लाइंस स्थित आवास पर यह मुलाकात हो रही है। उनके साथ जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह और आरजेडी के सांसद मनोज झा भी हैं। बता दें कि कर्नाटक में बनी कांग्रेस सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के बाद नीतीश वहां से सीधे दिल्ली के लिए रवाना हो गए थे। अगली खबर, फायरिंग के दौरान अटकी राइफल, गलती से चली युवक की मौत। छपरा में शादी में हर्ष फायरिंग करना युवक को पड़ा महंगा, अपनी ही राइफल से चली गोली का शिकार हो गया और उसकी मौत हो गई। युवक बारात में लाइसेंसी राइफल से फायरिंग कर रहा था, इसी दौरान राइफल फंस गई, उसे ठीक करने में गोली चल गई। गोली उसके हाथ को छेदते हुए प्राइवेट पार्ट में लग गई। मामला जलालपुर थाना क्षेत्र के सर्विस सरैया गाँव का है। मृतक की पहचान बनियापुर थाना के रजौली गाँव निवासी रमेश यादव, पिता सुधीर यादव के रूप में की गई। अगली खबर, डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के खिलाफ मानहानि का मामला, अहमदाबाद कोर्ट में शिकायतकर्ता ने सबूत पेश किए। गुजरातियों को ठग कहने के मामले में बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के खिलाफ शिकायतकर्ता हरीश मेहता के वकील ने अहमदाबाद की मेट्रो कोर्ट में सबूत पेश किए। इस मामले की अगली सुनवाई 12 जून को होगी। सबूतों की जांच के बाद कोर्ट तेजस्वी यादव को समन भेजेगा या नहीं भेजेगा, यह फैसला होगा। डिप्टी सीएम ने गुजरातियों को ठग कहा था। इसके बाद गुजरातियों के व्यापारी हरीश मेहता ने बयान पर आपत्ति जताते हुए केस दर्ज कराया था। अगली खबर, शिक्षक वैकेंसी पर छिड़ा विवाद, पहले हाईकोर्ट में केस और अब सड़क पर नियोजित शिक्षक। राज्य में एक लाख सत्तर हजार शिक्षक की भर्ती के लिए अगले सप्ताह बीपीएससी से वैकेंसी जारी होनी है। जिस विद्यालय अध्यापक नियुक्ति नियमावली 2023 के आधार पर नियुक्ति होनी है, उसे हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। नियमावली के खिलाफ शिक्षक भी आंदोलन कर रहे हैं। पंचायत और नगर निकायों के नियोजित शिक्षकों की मांग है कि उन्हें बिना शर्त राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाना चाहिए। विरोध का एक प्रमुख तर्क यह भी है कि दो हजार छह, दो हजार बारह, दो हजार बीस की नियमावली के आधार पर पंचायत और नगर निकायों को शिक्षक नियुक्ति का अधिकार था। पुरानी नियमावली समाप्त किए बिना नई नियमावली बन गई, यह गलत है। अगली खबर, केंद्रीय मंत्री बोले देश में नहीं बिजली की कमी, राज्यों को सेंट्रल पूल से एक दर पर बिजली। सेंट्रल पूल की बिजली बिहार समेत सभी राज्यों को एक दर पर मिलेगी। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने शनिवार को यहां बातचीत में कहा कि देश में बिजली की कमी नहीं है, राज्यों को मांग के अनुरूप सप्लाई मिल रही है। मौजूदा इंतजाम यह है कि जो बिजली राज्यों को आवंटित नहीं होती है वही सेंट्रल पूल में जाती है। अब पच्चीस साल पुराने पावर परचेस एग्रीमेंट को सरेंडर करने वाले राज्यों को आवंटित बिजली भी सेंट्रल पूल में जाएगी, जहाँ से सभी राज्यों को एक दर पर बिजली मिलेगी। इसका फायदा आने वाले दिनों में मिलना शुरू हो जाएगा। अगली खबर, 30 मई से 30 जून तक चलेगा महासंपर्क अभियान, केंद्र के काम लोगों को गिनाएगी भाजपा।
भाजपा ने अगले साल लोकसभा चुनाव को प्रचंड बहुमत से जीतने के लिए अपने मिशन 2024 के तहत विपक्ष के पूरे सफाई की बात तय की है। शनिवार को बैठी पार्टी की प्रदेश कार्य समिति ने इसके तरीके तय किए। पार्टी 30 मई से 30 जून तक महासंपर्क अभियान चलाएगी। इस दौरान भाजपाई लोगों को पार्टी की नीति व नरेंद्र मोदी सरकार के काम बताकर उन्हें मोहेगी। बैठक में Bihar की महागठबंधन सरकार निशाने पर रही, इसे बदलने का संकल्प लिया गया। बैठक को संबोधित करते हुए भाजपा के Bihar प्रभारी विनोद तावड़े ने कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार के नौ वर्ष पूरा होने पर यह महाअभियान चलना है। अगली खबर, चंपारण में घर में घुसा बाघ दो घंटे तक बच्चियों के साथ ही कमरे में रहा। Bihar के पश्चिमी चंपारण जिले में एक बार फिर बाघ की वजह से दहशत बना हुआ है। वाल्मीकि व्याघ्र परियोजना के मंगुराहा रेंज स्थित नया टोला में शनिवार को सुबह पाँच बजे एक घर में उस समय बाघ घुस गया जब गृह स्वामी कमलेश उरांव की पत्नी वीरेंद्री देवी नित्य क्रिया के लिए बाहर निकल रही थी। बाघ ग्रामीणों की शोर सुनकर घर में घुस गया और घंटों तक कमरे में बच्चों के साथ ही बैठा रहा। गृह स्वामी कमलेश उरांव की पत्नी वीरेंद्री देवी जब घर से बाहर निकल रही थी, अचानक बाघ ने उस पर हमला कर दिया। इससे महिला चीखती हुई बेहोश हो गई। अगली खबर, भाजपा में सीएम कुर्सी की फेंका फेंकी। Bihar विधानसभा चुनाव 2025 में है, लेकिन भाजपा में इस कुर्सी पर खींचातान की जगह इसकी फेंका फेंकी चल रही है, जिसका नाम आ रहा है दूसरे को ट्रांसफर कर रहा है। कहीं वजह भाजपा की परंपरा का डर तो नहीं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कुर्सी पर बने हुए हैं। हवा हवाई राजनीतिक प्रेक्षकों की नजर में वह बहुत पहले उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को अपनी कुर्सी देकर जा रहे थे, वह होना नहीं था। अभी हिलने की उम्मीद भी नहीं है। लोकसभा चुनाव दो के बाद दो हज़ार पच्चीस में विधानसभा चुनाव होना है, लेकिन Bihar के मुख्य विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी में मुख्यमंत्री की कुर्सी की फेंका फेंकी चल रही है। अगली खबर, Bihar के इंजीनियरिंग कॉलेजों में तैंतीस फीसदी सीटें छात्राओं के लिए अब रिजर्व। Bihar के इंजीनियरिंग कॉलेजों में सत्र 2023-24 के नामांकन में छात्राओं को अब तैंतीस फीसदी आरक्षण मिलेगा। Bihar संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद को आरक्षण संबंधित आदेश का पत्र मिल गया है। हालांकि मेडिकल कॉलेजों में छात्राओं को आरक्षण के लिए अभी इंतजार करना होगा, क्योंकि बीसीई सीईबी को अभी तक आदेश प्राप्त नहीं हुआ है। परिषद के ओएसडी अनिल कुमार सिन्हा ने कहा कि इंजीनियरिंग कॉलेजों में तैंतीस फीसदी सीटों पर छात्राओं को आरक्षण देने के बारे में राज्य सरकार का पत्र मिल गया है। उन्होंने बताया कि मेडिकल कॉलेजों में लड़कियों के लिए सीटें आरक्षित किए जाने के बारे में पत्र नहीं मिलने पर एडमिशन की पुरानी व्यवस्था ही रहेगी। अगली खबर, सीएम नीतीश पर भड़के चिराग पासवान, कहा पीएम बनने की ख्वाहिश में दर दर भटक रहे। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा दो हजार रुपए के नोट को लेकर किए गए फैसले पर कई राजनेताओं ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। लोजपा के अध्यक्ष चिराग पासवान ने इस फैसले को राष्ट्रीय स्तर का फैसला बताया है। आरा में शनिवार को चिराग पासवान लोजपा पार्टी के सक्रिय नेता आरा के बेगमपुर निवासी दीपक कुमार उर्फ दीपू की मां मानती देवी के निधन के बाद उसके परिवार से मिलने के लिए पहुंचे थे। चिराग पासवान ने कहा कि दो हजार के नोट बंद होने के बाद विपक्ष में तर्क वितर्क होते रहते हैं, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सत्ता या विपक्ष के लोगों की सोच एक दिशा में होनी चाहिए, कैसे तेज गति से आय को बढ़ाया जाए। इस दौरान चिराग पासवान ने नीतीश कुमार पर भी जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि नोटबंदी पर राजनीति करने के बजाय कैसे हर हाथ को रोजगार मिले, इस पर ध्यान देना चाहिए।
अगली खबर, गांधी मैदान ब्लास्ट का आरोपी दरभंगा से गिरफ्तार, पीएम नरेंद्र मोदी की जनसभा में हुआ था धमाका। पटना के गांधी मैदान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सभा के दौरान हुए बम ब्लास्ट केस में एनआईए ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। 27 अक्टूबर 2013 को गांधी मैदान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सभा सहित पटना जंक्शन पर बम ब्लास्ट हुआ था, जिसमें छह लोगों की मौत हो गई थी। एसटीएफ की टीम ने दरभंगा के अशोक पेपर मिल थाना क्षेत्र के सिंधौली गाँव में शनिवार देर रात छापेमारी की। केस के आरोपी मेहरे आलम को गिरफ्तार कर अपने साथ ले गई। हालांकि इससे पहले एनआईए ने मेहरे आलम को गिरफ्तार कर अपने साथ मुजफ्फरपुर ले गई थी, लेकिन उस समय वह चकमा देकर फरार हो गया था। अगली खबर, जीतन राम मांझी की पार्टी ने लोकसभा की पांच सीटों पर किया दावा। राजनीतिक मोलभाव के माहिर खिलाड़ी माने जाने वाले जीतन राम मांझी की पार्टी ने लोकसभा चुनाव 2024 के लिए महागठबंधन में सीटों पर अपनी दावेदारी पेश कर दी है। जीतन राम मांझी की पार्टी ने Bihar के कुल पांच सीटों पर दावा किया है। हम के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जीतन राम मांझी के बेटे संतोष सुमन ने कहा कि हम के कार्यकर्ता पांच सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए मेहनत कर रहे हैं। हमारी पार्टी चाहती है कि मगध के दो सीट समेत लोकसभा चुनाव में Bihar की पांच सीटों पर चुनाव लड़े। संतोष सुमन ने कहा कि हालांकि इस पर अंतिम निर्णय महागठबंधन को लेना है। अगली खबर, कार्य समिति की बैठक में नीतीश और लालू पर बरसे सम्राट, कहा 18 साल से Bihar को लूट रहे हैं। पटना में बीजेपी प्रदेश कार्य समिति की बैठक हुई। बैठक में Bihar बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने कहा कि आज पहली कार्य समिति की बैठक मेरे कार्यकाल में हो रही है। Bihar बीजेपी किस तरह बढ़े और आंदोलन का स्वरूप क्या हो, इस पर चर्चा करेंगे। बीजेपी ने लगातार लोगों को आगे बढ़ाने का काम किया है, संगठन कैसे मजबूत हो इस पर चर्चा करेंगे। साथ ही सम्राट चौधरी ने नीतीश और लालू पर तंज भी कसा। सम्राट चौधरी ने कहा कि दो हजार चौदह में सहमति बनी, बिहटा में एयरपोर्ट बनेगा, लेकिन जमीन नहीं उपलब्ध हुई, रक्सौल में भी नहीं हुई। नीतीश कुमार 18 साल से Bihar को बर्बाद कर रहे हैं। 2024 में कैसे फिर से सरकार स्थापित हो। एक ने Bihar को लूटा और दूसरे ने Bihar को बर्बाद किया। उन्होंने कहा कि लालू यादव 15 साल तक मुख्यमंत्री रहे, किसको आरक्षण दिया। अगली खबर, सोन नदी में बालू खनन पर रोक, एनजीटी का ऐतिहासिक फैसला। मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलकर यूपी के सोनभद्र होते हुए Bihar के पटना में जाकर गंगा से मिलने वाली सोन नदी को लेकर एनजीटी ने एक ऐतिहासिक फैसला किया है। सोनभद्र से जुड़े एक मामले की सुनवाई करते हुए एनजीटी ने सोन नदी में हो रहे बालू खनन को रोकने का निर्देश दिया है। यह निर्देश एनजीटी की तरफ से सोन नदी के जलीय परिवर्तन को बेहतर बनाने, Son Gharial sanctuary wild life area के संरक्षण और इससे जुड़े जीवों की सुरक्षा को लेकर उपचारात्मक कदम उठाने तक प्रभावी रहेगा। अगली खबर, कर्नाटक से लौटते ही मिशन यूनाइटेड विपक्ष में जुटे नीतीश कुमार। नीतीश कुमार 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक मजबूत दावेदारी पेश करने के मकसद से मिशन यूनाइटेड विपक्ष में जुट गए हैं। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कर्नाटक में शपथ ग्रहण में शामिल होने के बाद दिल्ली पहुंचे हैं। नीतीश दिल्ली में विपक्षी एकजुटता को लेकर एक बार फिर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और अन्य नेताओं के साथ बैठक करेंगे। इतना ही नहीं, सीएम नीतीश कुमार वाम दलों के नेताओं के साथ भी बैठक कर सकते हैं। सूत्रों का मानना है कि इस बैठक में पटना में प्रस्तावित विपक्षी एकजुटता को लेकर होने वाली बैठक की तारीख पर चर्चा हो सकती है। बता दें कि कुछ दिन पहले खुद नीतीश कुमार ने कहा था कि कर्नाटक में सरकार बनने के बाद विपक्षी एकता की दिशा में आगे की बात की जाएगी।